अगर आपके website की स्पीड स्लो है, उसकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी वीक है, तो इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने website की स्पीड को एकदम बढ़ा सकते हो और उसकी परफॉर्मेंस को एकदम अच्छी कर सकते हो सिर्फ एक plugin की हेल्प से। आपको बस एक plugin को इंस्टॉल करना है, उसको सेटअप करना है और आपकी website की स्पीड एकदम फास्ट हो जाएगी और उसकी परफॉर्मेंस एकदम अच्छी हो जाएगी। ये वाले website में आज मैं आपको plugin इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। एक बार आप website देख लो। ये है मेरी एक तो डेमो website. इस website में मैंने अभी तक वो plugin इंस्टॉल नहीं किया है। इंस्टॉल करने से पहले हम लोग ये website का परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। एक बार पता चल जाएगा ना कि अभी करंट में परफॉर्मेंस और इसकी स्पीड कितनी है। फिर हम लोग plugin इंस्टॉल करेंगे, फिर कंपेयर करेंगे कि plugin इंस्टॉल करने से पहले कैसे थी और plugin इंस्टॉल करने के बाद कैसी हो गई परफॉर्मेंस। तो हम लोग एक बार परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। यहाँ पर मैं यूआरएल डाल देता हूँ ये website का। तो आप देख सकते हो यहाँ पर रिपोर्ट आ गई है। मोबाइल में इसको मिला है ओवरऑल 68 स्कोर और डेस्कटॉप में मिला है 88 स्कोर। ये website को ना, जो मैं जो डेमो website है उसको। अब हम लोग इसी website में plugin इंस्टॉल करते हैं, फिर देखते हैं कि इसकी इसमें कुछ चेंज आया क्या। तो plugin इंस्टॉल करने के लिए हम लोग जाएंगे यहाँ plugin सेक्शन में और ऐड न्यू plugin में क्लिक करेंगे। अब हम लोग यहाँ पर सर्च करेंगे S C R A P H I N I T E, seraphinite. ये नाम आपको सर्च करना है यहाँ पर, तो ये वाला plugin आ जाएगा। कुछ ऐसा आइकन है इसका, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, फिर इसको एक्टिवेट करना है। अब हम लोग एक बार नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो लेफ्ट में एक्सीलेटर करके आई यहाँ पर दिखाने लग गया ऑप्शन। इसमें हम लोग जाएंगे सेटिंग्स पे। अब यहाँ पर आप देख सकते हो download the free extended plugin version, इसमें आपको क्लिक करना है। तो ये एक तो दूसरी website में ले जाएगा और एक तो plugin डाउनलोड करने के लिए बोलेगा। इसी का ही एड ऑन plugin है, जो हम लोग plugin इंस्टॉल किए ना, ये seraphinite जो भी था, इसी का एड ऑन है। उसको भी हम लोग को डाउनलोड करना है और यहाँ पर अपलोड करना है। वो एक तो plugin है, एड ऑन plugin, उसको हम लोग को डाउनलोड करना है और यहाँ पर अपलोड कर देना है। ठीक है, तो अब यहाँ पर डाउनलोड फॉर फ्री में क्लिक करना, तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है और ये डाउनलोड हो गया। अब हम लोग जाएंगे यहाँ plugin सेक्शन में और ऐड न्यू plugin में जाएंगे और जो एड ऑन plugin हम लोगों ने डाउनलोड किया है ना, उसको हम लोग कर देंगे अपलोड। इसमें अपलोड में क्लिक करेंगे।
और ये रहा वो plugin, इसको कर लेंगे आप इंस्टॉल। अब कुछ ऐसा इंफॉर्मेशन आपको दिखने लग जाएगा। इसमें आपको सिंपली यहाँ पर रिप्लेस करंट विद अपलोडेड पे क्लिक करना है। ये हो गया इंस्टॉल। अब आपको क्लिक करना है गो टू plugin इंस्टॉलर पे। अब आपको ऊपर एक ठो दिखने लग जाएगा यहाँ पर इंफॉर्मेशन, एक ठो नोटिस दिखने लग जाएगा बिगिन सेटअप विजार्ड करके, है ना, ये seraphinite accelerator के नाम से। इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें फुल फंक्शनैलिटी में रहने देना और नेक्स्ट में क्लिक करना और ये स्टार्ट सेल्फ डायग्नोसिस में क्लिक करना। अब ये जो भी डायग्नोसिस कर रहा था वो कंप्लीट हो गई है। अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन दिखा रहा है। अगर आप अपनी वेबसाइट को डेली अपडेट करते हो, जैसे डेली आर्टिकल डालते हो, डेली कुछ प्राइस है, प्राइस को अप डाउन करते हो, डेली फोटो को अपडेट करते हो, मतलब डेली आपकी वेबसाइट में कुछ ना कुछ अपडेट करते हो, तो आपको ये सेकंड ऑप्शन चूज करना है, मतलब always up to date content, है, मतलब डेली अपडेट करते हो, मतलब ऑलवेज डेली करता हूं मैं। पर अगर आप, आप अपने वेबसाइट को वीकली बेसिस पे करते हो, मतलब वीकली बेसिस पे अपडेट करते हो, जैसे वीक में एक, एक चेंज कर दिए, प्राइस को कुछ अपडेट कर दिया, वीक में एक बार आर्टिकल डाल दिए, मतलब वीकली कुछ ना कुछ अपने वेबसाइट में अपडेट कर रहे हो, तो ये फर्स्ट वाला ही ऑप्शन चूज करना। अगर डेली अपडेट कर रहे हो तो इसको करना। मैं अभी ये फर्स्ट वाले को चूज करता हूँ और नेक्स्ट में क्लिक करूंगा। हाँ, अब ये तीन ऑप्शन दिखा रहा है। अगर आप कुछ कोई सी शेयर्ड hosting यूज कर रहे हो, कोई सी भी कंपनी की, चाहे Hostinger की चाहे ब्लू होस्ट की, कोई सी भी कंपनी की आप शेयर्ड hosting यूज कर रहे हो, तो आपको फर्स्ट वाला चूज करना है। या अगर आप कोई डेडिकेटेड hosting यूज कर रहे हो तो आप यहाँ मीडियम या हाई पे जा सकते हो। पर ज्यादातर लोग जो वीडियो देख रहे हैं वो शेयर्ड hosting ही यूज करते होंगे, जो बिगिनर होंगे, तो आप ये थर्ड वाला ही चूज करना, लो वाला, और नेक्स्ट पे क्लिक करना और इसको नो पे ही रहने देना, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना। अब अगर आप कुछ कोई CDN यूज करते हो अपनी वेबसाइट में तो CDN का URL यहाँ पर डाल सकते हो। अगर आपको नहीं मालूम CDN का URL आपके वेबसाइट का, तो आप अपने hosting प्रोवाइडर को कांटेक्ट कर सकते हो, जो भी hosting की कांटेक्ट कस्टमर सपोर्ट है उनको कांटेक्ट करके पूछ सकते हो, आपका CDN का URL दे दो मेरे को, वो जो भी URL देंगे उसको आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अगर आप CDN use नहीं करते तो आप सिंपली यहाँ पर डोंट यूज में ही रहने देना और नेक्स्ट पे क्लिक करना, फिर यहाँ पर फिनिश पे क्लिक करना। अब आपकी वेबसाइट में ये plugin सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग देखते हैं कि हमारी वेबसाइट का परफॉर्मेंस या स्पीड कुछ इंप्रूव हुआ क्या। इसको एक बार कॉपी कर लेते हैं। अब वापस से जाते हैं इस पेज स्पीड पे, इसको अलग टैब में खोल लेते हैं ताकि हम लोग कंपेयर कर सके। फिर से खोल लेता हूं मैं इसको।
हम्म, अब इसमें मैं डाल देता हूँ अपना डोमेन। अब इसको करते हैं एनालाइज, देखते हैं। ये 96। अब आप देख सकते हो पहले कितना था मोबाइल में 68, ठीक है, अब कितना है 96। डेस्कटॉप में देखते हैं, डेस्कटॉप में था पहले 88, अब डेस्कटॉप में कितना है 98। देखा, जोरदार plugin है ना। तो ऐसे आप अपने website की स्पीड और परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हो। पर एक बात का ध्यान रखना, जब भी आप ये plugin इंस्टॉल कर रहे हो तब आपकी website में कोई और कैशे का plugin नहीं होना चाहिए। मतलब अगर आप कोई भी कैशे, कैशे का plugin यूज कर रहे हो, जैसे W P light cache, W P total cache, W P super cache, कोई सा भी कैशे का plugin यूज कर रहे हो उसको डीएक्टिवेट कर देना, डिलीट कर देना, क्योंकि ये अपने आप में ही कैशे का काम भी कर देता है, इसलिए उसको पहले डिलीट कर देना, फिर इसको इंस्टॉल करना। तो ये सब सेटिंग्स करके आप अपनी website की स्पीड को बढ़ा सकते हो, उसकी परफॉर्मेंस को मस्त कर सकते हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना और ऐसे ही website बिल्डिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में।